सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत-बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफेश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत-ईकमाल की टेक्नियूज तो छिलिए शुरू करते हैं दोस्तों सुरी आज इस वीडियो में शायद इतना तेजी से या इतना जोड से ना बोल पहूँ बिकॉस गले में थोड़ा सा इंफेक्शन है लेकिन यहां पर दोस्तों पहला अपडेट है वो बहुत-ईकमाल का है और आप सभी के सपोर्ट की वज़े से हमारे चैनल ने मि के कम्प्लीट कर लिए हैं तीन मिलिन अने की तीस लाख सब्सक्राइबर्स यह दोस्तों बहुत-ईक बढ़ा नंबर है और यह जो काम है यह हो गया था परसों शाम में लेकिन कल संडे को टेक टॉक्स तो आता नहीं है तो यहां पर दोस्तों आज दोरों आपको अपडेट और भी रिसेंट दोस्तों नंबर है वो निकल के आ गया है करीब 30,45,000 के आसपास तो यह दोस्तों आप सभी का प्यार है और इस बात पे और प्यार देना जरूर बनता है दोस्तों यहां पर जो अगला अपडेट है वो निकल के आता है एक फोल्डिंग सामसंग गेलेक्सी और यहां पर दोस्तों यह जो है certified हो चुका है अपनी home country बोले तो दोस्तों South Korea में और यहां पर दोस्तों यह जो फोन है वो Samsung शायद बहुत जल्दी launch कर सकता है Samsung ने पिछले काफी टाइम से plan किया था कि हम ऐसे कुछ phones लेके आएंगे market में तो शायद दोस्तों 2018 यह पर क्या दी Samsung की तरफ से अगला update है वो निकल के आता है यहां पर Apple की तरफ से और यहां पर दोस्तों Apple ने ना क्या किया है कि दोस्तों complete उसकी supplies की order थे iPhone 10 के लिए मैं बार बार X बोल देता हूं तो यहां पर दोस्तों वो Apple ने 40% कम कर दिये हैं लेकिन फिर दोस्तों suppliers से उनको मुश् iPhone 10 का iPhone 10 का और यहां पर दोस्तों शायद इतने pieces नहीं होंगे mobile phones के market में तो वो अब दोस्तों टाइम कैसा निकलेगा phone की black होगी लाइन लबी-लंबी लोग वेट करेंगे वो हम देखेंगे कि क्या दूस्तों handle करता है Apple अपनी इस चीज को जब launch करेगा iPhone 10 करीम November के महीने में तो अगले update है वो निकल के आता है यहां पर इक बहुत ही कमाल के handheld device को लेके और यह दोस्तों दुनिया का अपना एक ऐसा पहला handheld device है जो दोस्तों alcohol का पता लगा सकता है bottle के अंदर से ही मतलब bottle के बाहर से ही कि यहां पर दोस्तों वो जो alcohol है वो असली है के नकली है तो यहां पर जो हैलकॉल है वो सही है कि नहीं है इन फार्ट दोस्तों अगर सही भी है तो वहां पर क्या कॉंसेट्शन दोस्ताओं को मिलता है है यहां पर अडोबी की तरफ से और यहां पर दोस्तों अडोबी ने अगले अपडेट है वो निकल के अगले पर दोस्तों अगले अपडेट है वो निकल कहाता है यहां पर Airtel की तरफ से और यहां पर दोस्तों Airtel लेकर आया है ट्रिपल नाइन रुपीज का एक प्लान जहां पर मिलता है एक 112 GB का डेटा बेनेफिट, रोज का 4 GB, और यहाँ पर दोस्तोंनों कॉल्स हैं, वो कहने को हाला कि अलिमिटेट हैं, लेकिन यहाँ पर आप कर पाएंगे दिन का 200 मिनिट, हफते का 1000 मिनिट कॉल, लोकल है फिर S3D नंबर्स पे, और यह दोस्तोंनों प्लान है, यह है सिर्फ फि कॉस्ट पर मिल रहा है, और सभी कंपनी जो है, वो कमाल कर रहे हैं, वहाँ पर आपको रोज का चार्ज भी मिलता है, 90 दिनों तक, हाला कि वो 3G है, लेकिन फिर दूस्तों, आप मुझे सिर्फ इतना बता हो कि आप क्या समझते हो, आइडियली आपके वाइल डिवाइस के लिए, एक दिन में, कितना GB data आपको सही रहता है, 1GB, 2GB, 3GB, 4GB, आपको यूसेज पैटन क्या है, मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में, अगला अपडेट है, वो आता है, इंडिया में एक जो नया फोन दूस्तों, लांच हुआ है, टेन और जी उसके लिए, यह द दूस्तों, आपको मिलती है, 3GB के RAM, 32GB के स्टोरेज, छोटे वाले वेरियंट के लिए, और दूस्तों, 4GB के RAM, 64GB के स्टोरेज, बड़े वाले वेरियंट के लिए, और यहाँ पे काम में दूस्तों, लिया गया है, snapdragon 626, पीछे हैं 13MP के dual cameras, सामने दूस्तों, camera है, solar missile के selfies के लिए, जो screen दूस्तों है, वो है 5.5 inches का full HD, और battery है 4000 mh की, तो अच्छी बात है, hardware दिखने में अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी दूस्तों, आपको ये नहीं कोगा कि आ ब्लाइंड ली जाओ, इस नए brand का phone ले लो, पहले देखो market में, कैसा ये perform करता है, कैसी इसकी service है, उसके बाद में हम सोच सकते हैं, कि हाँ, हम इसको मौका दें या ना दें, क्योंकि at least on paper तो, price की एसाब से, जो value है, वो काफी अच्छी लगती है, तो अगला update है, वो निकल के आता है, यहाँ पे Uber Pool के लिए, और यहाँ पे अगर आप दोस्तों रहते हैं, Delhi NCR region में तो काफ है, वो unblock हो गया, जब मैं उसको sign up किया था, अपने नए Note 8 में, दोस्तों अगला update है, वो निकल के आता है, यहाँ पे Xiaomi की तरफ से, और यह है, दोस्तों Redmi Note 5 Plus के boxes को लेके, और यहाँ पर दोस्तों एक box leak हुआ है, जो एक retail box हो सकता है, Redmi Note 5 Plus का, अब इंडिया में तो लोग Redmi Note 4 की decision मना रहे है, अभी तक बढ़िया चल रहा है, लंबा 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 चल रहा है, अभी कब आएगा Note 5, कब आएगा Note 5 Plus हम देखते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक और rumor से कहती है, कि शायद एक और phone आ सकता है, budget range में, 18 by 9 aspect ratio के screen के साथ में, दोस्तों अगला update है, व उसने कुछ भी आज़ा कर लिया हो, अगर दोस्तों recent past में cocaine के साथ में अपना संपर्क बनाया है, तो सिर्फ उसके fingerprint को check करके यह पता लगाया जा सकता है, दोस्तों कि ऐसा हुआ था के नहीं, तो यह बहुत ही कमाल की बात है, और यह बहुत ही instant एकदम rapid fingerprint test है, जिसके चलते किसी ऐसे इंसान का जो शायद cocaine को handle कर रहा था, उसका पता लगा पाना बहुत ही easy होगा, तो यह दोस्तों एक और नहीं technique निकल के आई है, जो कि इजाद की है हमारे कुछ कमाल के scientist ने, हमारे मतलब दुनिया में कहीं के कमाल के scientist ने, दोस्तों अगला update है, वो निकल के आता ह है जियोफोन की, और ऐसे में मैं जो जियोफोन मेरे पास में है, फिलाल जिसका giveaway contest भी चल रहा है, उसको जब मैं काम में ले रहा था, तो मैंने देखा कि है और वहाँ पे बहुत सारे features ऐसे हैं, जो बहुत ही unique हैं, जो लगता है कि अच्छा इसमें ये भी है क्या, तो मैं स इंडिविजवल दोस्तों या फिर अगर कोई ऐसा इंसान जो कि authorized नहीं है, अगर कभी IMA नमर दोस्तों change वगरे करता है, एक fake IMA अगर वो swap करता है, तो यहाँ पे दोस्तों हो सकती है तीन साल तक की jail, इसके अलावा दोस्तों जो brands हैं, जो companies हैं, जो ये काम करती है, कभी मा आई में नमबर से हैं, उनसे हम निजात पा सकें, दोस्तों अगला update है, वो निकल के आता है company Razer की तरफसर, यहाँ पर दोस्तों Razer जो है, वो अपना gaming smartphone launch कर सकता है, इस साल के end तक, यह दोस्तों confirm कर दिया है Razer ने, यह दोस्तों Razer वही company हैं जिसके पास में था, तीन स्क्र smartphone कैसा होना चीए, अगर आपको खेलने है mobile phone पे अच्छे वाले games, दोस्तों अगला update है, वो निकल के आता है iOS 11 update को लेके, और यहाँ पर दोस्तों बहुत सरे users ने यह report किया है, जो उनकी battery life iPhone की वो कम हो गई है, मैंने फिलाल अपने phone में जो iPhone 7 Plus है, उसमें भी तक update नहीं किय iOS 11 का, विकॉज मेरे जो data है, वो उसमें बहुत ज्यादा है, यह मैं करूँगा बाद में फिलाल मैंने iPhone 8 Plus को यूज करना start किया, ऐसी बस देखने के लिए, लेकिन मैं उसके इंदर भी अपनी main से मिला के switch नहीं कर रहा हूँ, विकॉज मैं वेट ही कर रहा हूँ, और देड जो की हैं हमारे IT Minister, और वो दोस्तों ये बताते हैं कि यहाँ पे 95 mobile firms जो है, उन्होंने इंडिया में manufacturing plant अपना setup कर लिया है, जहाँ पर दोस्तों डेली, नोइडा वगर जो रीजन है वो बहुत ही popular निकल के आता है, लेकिन सर, ये manufacturing नहीं है, यह assembly है, यार हम इसको क्यों नह समझते हैं, दोस्तों इंडिया में आप कोई भी phone की बात करते हैं, जहाँ पे भी लिखा है न, made in India, या making in India की initiative के अंदर है, दोस्तों जो कोई भी है, वो phone नहीं बन रहे हैं यहाँ पे, उसके parts बाहर से आ रहे हैं, वो यहाँ पे सिर्फ असेंबल हो रहा है, मैं वो दिन चाता हूँ, हम सभी दोस्तों चाहेंगे वो दिन, जिस दिन हम इंडिया में from scratch, यहाँ पे सभी दर की facilities हो, कि एक proper smartphone है, वो दोस्तों एक proper machine, आप completely इंडिया में बना पाएं, हमको कोई part कहीं से import ना करना पड़े, अब दोस्तों नों काम चल रहा है, बाकी companies यह काम करती हैं मदरबोट भार से आया, और उसके बाद दोस्तों बैटरी भार से आया, जो भी उसके बाद में चोड़ के बना दिया, यह नहीं होना चाहिए, अटलिस हम चाहेंगे कि यह दोस्तों चीज़ें हैं वो इंडिया में बने, तब और गर्व की बात होगा, लेकिन फिलाल के उस जाव है तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा, अगर आपने इस वीडियो को भी तक लाइक के शेयर नहीं किया है, तो लाइक बिर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, कोई मैं आपके रोजाना ऐसी लाल के लिए इतना ही दोस्तों, जै हिंद, वंदे मातरम